th Class, ध्यान से सुनो मेरी बात, आपके एग्जाम में बहुत कम टाइम बचा हुआ है। अगर आपको अभी कंफ्यूजन हो रही कि सर कौन सी बुक से पढ़ना चाहिए, क्या आपने बहुत बड़ी बड़ी बुक्स परचेज कर रखी हैं जो अभी लास्ट स्टेज पे आपसे नहीं पढ़ी जा रही हैं, तो उन बुक्स को रखो साइड में। लास्ट फाइनल एग्जाम के लिए आपको एनसीईआरटी और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर, इन दोनों बुक के अलावा किसी और बुक से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। स्पेशली जो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर है, इसके जो एमसीक्यूज हैं उनकी खूब प्रैक्टिस करो, ठीक है, क्योंकि देखो फाइनल में आपके 20 एमसीक्यूज होंगे, तो एनसीईआरटी में तो एमसीक्यूज आपको दिखते ही नहीं है, तो टीचर एमसीक्यूज कहाँ से डालेगा, कोई बुक प्रेफर करेगा। तो मोस्टली जो मैक्सिमम टीचर्स हैं वो एमसीक्यू जो है एनसीईआरटी एग्जाम्पलर से सिलेक्ट करते हैं, तो इसलिए एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के जितने भी एमसीक्यूज हैं उनको प्रैक्टिस करो, ठीक है। एनसीईआरटी एग्जाम्पलर आपको नेट पे मिल जाएगी, सर्च करेंगे एनसीईआरटी एग्जाम्पलर तो आप अपनी क्लास 9th में क्लिक करके पूरा पीडीएफ ले सकते हो चैप्टर वाइज, ठीक है। तो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के एमसीक्यूज अच्छे से परफेक्ट करना, कोई कंफ्यूजन माइंड में नहीं होनी चाहिए कि लास्ट स्टेज पर हमको कहाँ से पढ़ना है। एनसीईआरटी करनी है और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर करनी है, दैट्स ऑल। और जब आपके एग्जाम में थोड़ा टाइम कम बचा होगा, यानी जो ब्रेक आती है डेट शीट में, तो मैथ्स एग्जाम के लिए मैंने आपके लिए मॉक टेस्ट यहाँ पे प्रिपेयर किया है, ठीक है। तो ये मॉक टेस्ट मैं आपको कमिंग संडे को दे रहा हूँ, आप देखें, मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करें 3 आवर्स का टाइम बनाकर कि क्या आप पूरा पेपर मैथ्स का 3 आवर्स में कंप्लीट कर पा रहे हो कि नहीं। अगर नहीं हो रहा तो मुझे बताएँ, मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा कि कैसे आपको अटेम्प्ट करना और कौन सी सेक्शन आपको पहले करनी चाहिए। तो मॉक टेस्ट आपको संडे को मिलेगा, इसको जरूर करना, that is very important mock test, and it is this mock test is very similar to your, uh, final exam. Final जो मैथ्स का पेपर होगा, मेरा जो मॉक टेस्ट होगा almost similar, chapter wise weightage आपको बिल्कुल सिमिलर मिलेगी, क्योंकि जो मैंने मॉक टेस्ट बनाया है वो अपनी इच्छा से नहीं बनाया कि हर एक चैप्टर अपनी मर्जी से मैंने, अ, उसकी वेटेज रख दी है। CBSE, CBSE ने जो वेटेज दे रखी है उसी के अकॉर्डिंग मॉक टेस्ट बनता है और उसी के अकॉर्डिंग आपके फाइनल एग्जाम का क्वेश्चन पेपर प्रिपेयर होता है। टीचर अपनी मर्जी से कोई भी चैप्टर यहाँ पे अपनी मर्जी से मतलब वेटेज नहीं रख सकता किसी भी चैप्टर की, वो CBSE ने जो बता रखी है वही रखनी, ठीक है। तो मॉक टेस्ट भी मैंने वैसे ही बनाया, क्लियर। तो आज के लेक्चर में हम सर्कल के लास्ट के जो 3 क्वेश्चंस हमारे पेंडिंग है उनको कवर करेंगे। लास्ट एक्सरसाइज 9.3 वो हमारी चल रही है, पूरा सर्कल मैंने आपको पढ़ा दिया, पूरा ज्योमेट्री पढ़ा दिया, अलजेब्रा पढ़ा दिया, पॉलिनोमियल, सब एवरीथिंग वी हैव डन। बस छोटे मोटे चैप्टर्स बचे हुए हैं, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हो गया, इक्वलेट्स हो गया, लीनियर हो गया, they are very easy chapters, तो उनको भी मैं एक लेक्चर में सब निपटा दूंगा। तो सर्कल के जो 3 चैप्टर, अ, क्वेश्चंस बचे हुए हैं उनको ध्यान से समझो और इनको नोटबुक पे नोट करो, बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेंथ जो कि बहुत इजी क्वेश्चन है, ध्यान से इसको समझना है, दो ही स्टेप में ये निपट जाएगा, पर अंडरस्टैंडिंग इसमें मस्ट है, मतलब आपको पता होना चाहिए हुआ कैसे, ठीक है। देखो If circles are drawn taking two sides of a triangle as diameters, देखो एक ट्राइंगल है हमारे पास, बना दी एक ट्राइंगल, इसका कुछ नाम रख दो ए बी सी। कह रहे हैं इसकी कोई भी दो sides as a diameter consider करो, दो सर्कल्स बना दो। मानो ए बी को आप एज ए डायमीटर मान लो, तो मिड में यहाँ पर कंपास रखते हुए और ए तक या फिर बी तक ओपन करें, क्योंकि ये मिड पॉइंट है, तो एक सर्कल बना दो। जैसे भी बन रही ध्यान से देखना। तो A B as a diameter एक सर्कल बना दी। फिर ए सी जो है इसका भी मिड पॉइंट ढूंढो और यहाँ कंपास रखते हुए मिड में ए या सी तक ओपन करके एक सर्कल और बना दो, एक सर्कल आपने और बना देनी, A C as a diameter. आपके पास कंपास होगा तो अच्छे से फिगर बन जाएगी। आई होप ये भी आपको समझ में आ गया। तो ट्राइंगल की दो साइड्स आपने ली और दो सर्कल्स बना दी, जो साइड्स हैं वो एज ए डायमीटर। क्लियर है? अब ये कह रहा है कि सर्कल जब इंटरसेक्ट हो रही है दूसरे पॉइंट पर, ऑफ कोर्स ए तो पहला पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हो गया सर्कल्स का, जो दूसरा वाला पॉइंट है मानो इसका नाम डी है, तो ये जो डी पॉइंट है ये बीसी पे ही लाई करेगा, ऐसा आपको प्रूव करने के लिए बोल रहा है। मेरे बच्चे कंस्ट्रक्शन आपको यहाँ पे करनी है, ए और डी को ज्वाइन करना। अब आपको प्रूव करना है D that is a point of intersection of the circle is lie on the BC, BC पे लाई कर रहा है, ये बताना। क्लियर? अब मुझे ये बताओ ये जो एंगल यहाँ पे क्रिएट हुआ, पहले मैं आपको बता दूं, गिवन आप लिख लेंगे, टू प्रूव आप लिख लेंगे, कंस्ट्रक्शन में आपको करना है ज्वाइन एडी। ठीक है, प्रूफ देखो, प्रूफ में आप मुझे ये बताओ एंगल एडीबी यानी एडीबी, इस एंगल की बात कर रहा हूं, क्या मैं इसको 90 डिग्री कंसिडर कर सकता हूं? बिल्कुल कर सकता हूं। देखो चाहे ये डी बीसी पे है या नहीं, हम बस इतना काम कर रहे हैं कि डायमीटर के एंड पॉइंट से दो लाइंस, दो लाइन सेगमेंट आपने बनाई है पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन तक। देखो ये डायमीटर का एंड पॉइंट है ए, तो आपने यहां से डी तक गए, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन तक गए जो कि सर्कल के ऊपर ऑफ कोर्स, और बी से गए डी तक, वो भी सर्कल पे, और बी और ए ट्राइंगल के वर्टिसेस हैं। तो यहां पर जो एंगल क्रिएट हुआ ये 90 डिग्री का है। Why angle in the semi circle, angle in the semi circle. Clear है? इसी तरह से अगर आप दूसरी सर्कल में जाएं, ये ट्राइंगल का वर्टिसेस ए, ये ट्राइंगल का वर्टिसेस सी, आपने ए को डी से ज्वाइन किया, फिर ए को ए को डी को सी को डी को ज्वाइन किया, तो यहां पर एक एंगल क्रिएट हो गया जिसका नाम है ए डी सी, ये भी 90 डिग्री का।
रीजन इसका भी same, angle in the semi circle. अब आप इन दोनों को ऐड कर दो, दोनों को ऐड कर दो 1 और 2 को, तो आप देखेंगे यार ए डी बी और ए डी सी इसका सम आ रहा है 180 डिग्री, यानी इस एंगल और इस एंगल का सम 180 आ रहा है। मतलब क्या हो रहा है यहाँ पर कि यार दो एंगल्स हैं जिनकी एक रे कॉमन है और इनका सम 180 आ रहा है। तो आपको क्या कॉन्सेप्ट यहाँ पे समझ आता है? यहाँ पे समझ आता है अरे ये तो लीनियर पेयर एंगल्स, और जो लीनियर पेयर एंगल्स हैं वो हमेशा एक लाइन पे बनते हैं, एक रे उसमें कॉमन होती जैसे यहाँ पे हो रहा है। इसका मतलब जब मैं बी और सी को ज्वाइन करूँगा, ऑफ कोर्स जो बी सी है वो उस डी से ही पास करेगी, क्योंकि जो एंगल बनाए गए हैं उसमें डी पॉइंट कॉमन है और बी और सी की हेल्प लेकर एंगल बने हैं। तो जो बी डी ए एंगल है जहां फिर सी डी एंगल है, देखो डी पॉइंट उसमें कॉमन है, तो जब मैं बी और डी को ज्वाइन करूँगा तो ऑफकोर्स बी सी थर्ड, अ, साइड होगी ट्राइंगल की और वो डी से पास करेगी और डी वही पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, और ये लीनियर पेयर है और बी, बी डी सी एक लाइन सेगमेंट तो बन ही रही है लीनियर पेयर एक्सियम से। तो इसके बाद आप तुरंत लिखें therefore B D C is a line segment, ठीक है, B D C is a line segment. तो हेंस यू कैन राइट कि D point lies on B C. बस यही प्रूव करना था, बी सी जो कि थर्ड साइड है ट्राइंगल। बहुत इजी और बेसिक सा क्वेश्चन है, ठीक है। अब द नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, इसमें कह रहा है A B C A D C are two right triangles, दो राइट ट्राइंगल्स हैं, हाइपोटेन्यूज है उसमें कॉमन, और ये एंगल आपको यहाँ पे बनाना है। देखो सबसे पहले आपको कुछ समझ में नहीं आया तो पहले A B C right triangle तो बना दो। ये आ गया, ये मैंने एक राइट एंगल्ड ट्राइंगल बना दी जिसका नाम मैंने रख लिया ए बी सी। ए सी बस उसका हाइपोटेन्यूज आना चाहिए। फिर एक और ट्राइंगल बनानी, वो भी राइट ट्राइंगल होनी चाहिए, लेकिन उसका नाम है A D C. A D C common hypotenuse, A C उसका भी हाइपोटेन्यूज होना चाहिए। तो ऑफकोर्स वो मैं यहाँ पे बनाऊँगा इसे 90 डिग्री का एंगल बनाना है भाई, सब दूसरी तरफ ही बनेगा। ये आ गया डी पॉइंट, ए डी सी सेकंड वाली right triangle with the common hypotenuse A C. तो ये था हमारे पास गिवन इंफॉर्मेशन। प्रूव करना है angle C A D, C A D ये वाला angle is equal to angle C B D, C B D इसको ज्वाइन करो भाई, सी बी डी ये वाला एंगल, इनको इक्वल करना है। बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है <laughs> है बहुत सिंपल है ये। Given you can write, to prove you can write, proof देखो मेरे बच्चे सबसे पहले इसमें हम क्या करेंगे, ये जो क्वाड्रिलेटरल टाइप आपको दिख रहा है उसको साइक्लिक प्रूव करेंगे। साइक्लिक सर वो कैसे? देखो मेरे बच्चे, एंगल ए बी सी, ये एंगल कितने डिग्री का है? सर जी 90 डिग्री का। क्यों? गिवन है भाई, राइट ट्रायंगल का एंगल है, बी पे बन रही है। और ए डी सी ये भी 90 डिग्री का, क्योंकि राइट ट्रायंगल है। इन दोनों को ऐड कर दो, ए बी सी और ए डी सी को, तो दोनों कितना आ गया? 180 डिग्री। एक पॉइंट ये हो गया। अब ये जो दो एंगल्स मैंने सम 180 कर दिया, बेसिकली ये क्वाड्रिलेटरल के अपोजिट एंगल्स हैं। ए बी सी डी जो क्वाड्रिलेटरल दिख रहा है उसके ये अपोजिट एंगल है, ये एंगल बी है और ये एंगल डी, तो अपोजिट एंगल का सम मैंने 180 कर दिया। दूसरे पेयर को भी करना पड़ेगा। दूसरे पेयर के लिए आप क्या करें, ये जो क्वाड्रिलेटरल बना हुआ है ए बी सी डी, इसमें चारों एंगल का सम, यानी angle A, angle B, angle C और एंगल डी, चारों का सम कितना होता है? 360। उसमें से दो का सम ऑलरेडी आप 180 बता चुके हो, बी और डी का, बी और डी का सम 180 बता चुके हो, तो उसकी जगह 180 लिख दो, पीछे ए और सी बचा, ए और सी बचा, उनका सम 180 is equal to 360, 180 को उधर ट्रांसफर किया, ए और सी का सम आ गया 180 डिग्री। क्लियर है? नंबर 2 भाई, फर्स्ट, ये फर्स्ट और ये सेकंड, दोनों को देखकर आपको क्या पता चलता है? From 1 and 2 what you can say, you can say ABCD is a cyclic quadrilateral. भाई साहब ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल हो गया। अगर ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल हुआ तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की पहली मेन प्रॉपर्टी तो यही है कि उसके अपोजिट एंगल का सम 180 होता है। तो जिस क्वाड्रिलेटरल के अपोजिट एंगल का सम 180 होता है वो साइक्लिक होता है, तो वो उसके सभी जो वर्टिसेस हैं वो सर्कल पे लाई करते हैं हमेशा ही, अगर वो साइक्लिक है तो। देखो साइक्लिक तो प्रूव कर दिया। It means A, A B C and D vertices, vertices must lie on a circle, मतलब किसी ना किसी सर्कल पे ये लाई करेंगे। अगर ये किसी सर्कल पे लाई करेंगे तो भाई उस सर्कल की डीसी क्या होगी, एक कॉर्ड हो जाएगी। अब मानो आपको मैं सर्कल बना के दिखा देता हूं, देखो इस तरह से एक सर्कल बन जाएगी। क्लियर है? उसमें डीसी हमारी कॉर्ड हो गई। अगर ये कॉर्ड हो गई तो इस कॉर्ड ने दो एंगल बनाए, एक एंगल ये बनाया और एक एंगल ये बनाया, यानी जो आपको प्रूव करने, तो ये डीसी कॉर्ड ही दो एंगल ये बना रही है। तो ये कौन से एंगल है? Angle in the same segment, that's all. तो जैसे आपने यहाँ पे लिखा ए बी सी डी जो फोर वर्टिसेस हैं they must lie on the circle because it is cyclic quadrilateral. फिर आप लिख सकते हैं therefore, therefore angle, therefore angle जो आपने प्रूव करना है C A D, C A D, C A D is equal to angle C B D.
C B D. Reason क्या देना है? Angles made by chord C D in the same segment, बस ये रीजन डाल देंगे, खत्म कहानी। हैंड्स प्रूव्ड। इतना बेसिक और इजी क्वेश्चन है ये, कोई डिफिकल्टी नहीं है इसमें, ठीक है। पहले क्वाड्रेट को साइक्लिक बताया, फिर कॉर्ड डीसी ने सेम सेगमेंट में जो एंगल बनाए उन्हीं को इक्वल करना था, तो सेम सेगमेंट में जो एंगल्स हैं वो इक्वल होते हैं, ठीक। चलिए now the last question number twelfth of the chapter circle, you can read, question is very simple. Prove that cyclic parallelogram is a rectangle. Cyclic बोल रहा है मतलब अपोजिट एंगल का सम 180 होगा और उसके सभी वर्टिसेस सर्कल पे होंगे ऑफ कोर्स। तो मैंने यहां पर एक पैरेललोग्राम बना दिया, इसका नाम रख दिया मैंने ए बी सी डी। तो गिवन में आप लिखेंगे A B C D is a cyclic parallelogram. To prove में लिखेंगे A B C D is a rectangle. Proof is very simple. मेरे प्यारे बच्चे, किसी पैरेललोग्राम को अगर आपको रेक्टेंगल बताना है तो एक क्वाड्रिलेटर में इस टाइप के मैंने बहुत सारे क्वेश्चन आपको पढ़ाए हैं। तो पैरेललोग्राम को रेक्टेंगल बताने के लिए कुछ उसका कोई एक एंगल 90 डिग्री का बता दो, दैट्स ऑल। अभी बता देते हैं मेरे प्यारे और दुलारे बच्चों, मेरी बात सुनो। ये जो एंगल ए है, वो जो एंगल सी है, इनका सम कितना होगा बताइए? तो आप बोलेंगे 180 क्यों? Opposite angles of cyclic quadrilateral, ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के अपोजिट एंगल, इनका सम 180 होता है, अभी आपने देखा। लेकिन मेरे बच्चे ये एंगल ए और एंगल सी तो इक्वल है। अरे वो कैसे? क्योंकि ये पैरेललोग्राम है ना, तो आप बोल सकते हैं अपोजिट एंगल्स ऑफ पैरेललोग्राम। ये पैरेललोग्राम के अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं, वो हमने पढ़ रखा है क्वाड्रिलेटरल में। तो ए और सी का सम 180 है और दोनों ये इक्वल है, तो कितने कितने डिग्री के हुए? अरे भाई दोनों 90 90 डिग्री के हुए। कहाँ हमने एक एंगल 90 बताना था उस पैरेललोग्राम का, तो हमने तो दो दो एंगल, अ, 90 के बता दिए। बस आगे लिखना है hence A B C D is a rectangle. बस इतना सही क्वेश्चन है। आई होप आपको समझ में आ गया, वेरी सिंपल। तो मेरे बच्चे इसी के साथ हमारा सर्कल चैप्टर कंप्लीट होता है। थॉरली पढ़े, ज्योमेट्री पोर्शन 27 मार्क्स का है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। हर एक चैप्टर मैंने आपको डिटेल में पढ़ा दिया, ठीक। तो आज के लेक्चर में इतना बच्चे, thank you, bye bye and take care.